आज हमने यहाँ पर बनाई है क्रिस क्रॉस वेजिटेबल सैंडविच, जो देखने में बहुत ही सुंदर है, खाने में बहुत ही टेस्टी है और बनाने में बहुत आसान है। ये आज एक हमने सैंडविच का नया तरीका आपके साथ शेयर किया है, तो चलिए देखते हैं।
तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी।
इसके लिए मैं यहाँ पर लूँगी वाइट सैंडविच ब्रेड। हमें वाइट वाली सैंडविच ब्रेड लेनी है। इसके हमने सारे किनारे कट कर ली हैं। यहाँ पर मैंने छः स्लाइस लिए हैं ब्रेड के, आप ज़्यादा भी ले सकते हैं, आप ज़्यादा सैंडविच बनाते हैं। यहाँ पर मैं चार इसमें यहाँ पर मैंने लिया है एक चुकंदर जिसे मैंने घिस लिया था। इसमें मैं डालूँगी थोड़ा सा नमक और इसे मैं पाँच मिनट के लिए मिला के रख दूँगी। इन सबको हम मिक्स कर लेंगे, नमक को और चुकंदर को इसमें मिक्स कर लेंगे और इसे हम रख देंगे। अब यहाँ पर मैंने ली है पत्ता गोभी बारीक कटी हुई, एक गाजर घिसी हुई और ये चुकंदर जो मैंने रखी थी नमक लगा के, हाथों को हमें साफ़ कर लेना है। और अब हम इसका सारा जितना भी इसका जूस है सब निकाल लेंगे। हाथ से ऐसे दबा के आपको इसका सारा जूस निकाल लेना चुकंदर का। हमने नमक लगा के रखा था जिससे इसमें नमक का टेस्ट भी आ गया और हमारा जूस भी ज़्यादा हमें मिल जाएगा नमक लगाने से। देखिए अब आपको ऐसे गिलास में थोड़ा सा ये जितना जूस है इसका चुकंदर का एक गिलास में निकाल लेंगे हम। <clears throat> अब यहाँ पर एक पीस ब्रेड का लेके और हमें जैसे एक चाकू है इसको, इसकी आगे की नोक हम डिप करेंगे। पीछे वाला हिस्सा लेना है हमें इसका चाकू का, जहाँ जहाँ पर उसकी धार ना हो वो वाला हिस्सा हमें इसका चाहिए। और आपको ऐसे ऐसे चाकू को आगे से डिप करना है और एक्स्ट्रा जितना भी इसका रस है उसमें आप इसको झाड़ दीजिए इस रस को। ये देखिए ऐसे लेके आप इसे थोड़ा सा उसमें झाड़ के और ऐसे इसमें एक लाइन ऐसे खींच लीजिए इसके रस से, आगे की नोक ले लेके ऐसे। यहाँ पर बेटी आपको बता रही है कि आपको कैसे करना है। ऐसे हम इसमें एक लाइन डाल लेंगे, ऐसे ही हम ऐसे इसमें भिगो के और उसका रस जितना भी एक्स्ट्रा रस है इसका आप इसमें झाड़ लीजिए। ये देखिए ऐसे हमें एक लाइन ऐसे हल्के हल्के हाथ से खींचनी है, ज़्यादा आपको नहीं इसमें अंदर करना है, नहीं तो वो कट जाएगा पीस। बस इसका थोड़ा सा जो है ये आपको आराम से डालनी है इसकी लाइनें। ये देखिए ऐसे करके इसमें ऐसे करना है, आगे आगे से आपको इसको डिप करके और इसे झाड़ लेना है और फिर हम ऐसे इसमें लाइन खींचेंगे। बहुत ही प्यारी लगती है ये वाली सैंडविच देखने में और खाने में हेल्दी है, क्योंकि सब्जियाँ इसमें सारी इतनी अच्छी इसमें डली हुई हैं, सब हेल्दी हैं। ये देखिए आप इसको ऐसे लगा लीजिए, ऐसे ही हम सारी इसमें लाइनें खींच लेंगे। आपको थोड़ा इसमें आराम से करना है, जो आप ये लाइनें बनाएंगे इसमें चुकंदर के रस से। ये देखिए हमने कैसे बना लिया लाइनें। अब हम इसमें ऐसे इसकी ऐसे हम इसमें इसके स्क्वायर वो बना लेंगे, जैसे स्क्वायर पीसेस होते हैं वो बना लेंगे, इसे ऐसी शेप में कर लेंगे। ये देखिए थोड़ा सा आपको इसमें थोड़ा सा संभल के करना है, थोड़ा टाइम लगेगा आपको।
ये जब आपको अगर ऐसी सैंडविच बनानी है तो आप पहले ये वाले पीस तैयार करके रख लीजिए, तो इसमें आपको ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। ये देखिए, ऐसे आपको आराम से करना है जिससे इसका रस भी एक्स्ट्रा ख़राब ना हो और आराम से हमारी लाइनें सारी इक्वल डल जाए। ये देखिए, इस तरह से आपको लगाना है बहुत हल्के हाथ से, जिससे नीचे से ब्रेड आपकी कट ना जाए और पीस आपके बिल्कुल फ्रेश होने चाहिए ब्रेड के। वाइट ब्रेड पे आप इसको यूज़ कीजिएगा, बहुत अच्छे लगते हैं, देखने में भी अच्छे लगते हैं, खाने में टेस्टी लगते हैं ये। ऐसे हम इसमें सारे इसके स्क्वायर बना लेंगे। ये देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं। जहाँ से भी आपको कम रहता है आप ऐसे इसमें डिप कर करके इसमें ऐसे आने खींच लीजिए। ये देखिए हमारा एक पीस कितना बढ़िया तैयार हो रहा है और कितना अच्छा लग रहा है ऐसे। इसी तरह से हम बाकी के पीसेस भी तैयार कर लेंगे। जैसे देखिए हमने चार पीस तैयार कर लिए हैं हमने सब में स्क्वायर। यहाँ पर मैंने कढ़ाई में थोड़ा सा मक्खन डाला है। अब जो ये हमने सब्जी ली थी गाजर और पत्ता गोभी, इसको भूनेंगे हम। थोड़ा सा गरम मसाला ले रही हूँ मैं और थोड़ा सा नमक, बहुत थोड़ा सा लेना, ज़्यादा नहीं लेना क्योंकि नमक हमारा चुकंदर का जो हमने जूस निकाला उसमें भी है, तो आपको थोड़ा ही डालना है इसमें नमक और गरम मसाला। अब इसमें डालूंगी पत्ता गोभी। अब इसे हम दो मिनट तक मीडियम फ्लेम पे भूनेंगे। ऐसे आपको भून लेना है इसको चलाते हुए। फ्लेम आपकी मीडियम होनी चाहिए, तेज़ नहीं होनी चाहिए। मक्खन में इसको आप भुनेंगे तो इसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। हल्का सा हमें इसे को ऐसे फरफरा कर लेना है भून के। देखिए भून चुकी है, दो मिनट हो चुके हैं। अब इसे हम बॉल में निकाल लेंगे। अब कढ़ाई में हम थोड़ा सा मक्खन और लेंगे और इसमें वही थोड़ा सा गरम मसाला और थोड़ा सा नमक। इसमें आप अपनी मनपसंद सब्जी डाल सकते हैं। शिमला मिर्च भी आप घिस के डाल सकते हैं, प्याज घिस के डाल सकते हैं, जो भी आपके पास घर में सब्जी हो आप वो डाल सकते हैं इसमें। इधर मैंने जो गाजर घिसी थी तो उसको मैं इसमें भून लूँगी और उन सबको आप ऐसे भून के डालिएगा। दो मिनट हो चुके हैं, गाजर भून चुकी है। अब यहाँ पर हम एक ब्रेड का स्लाइस लेंगे जो हमने, जिसमें हमने स्क्वायर बनाए थे। अब इसमें हम बटर को ग्रेट करेंगे। ग्रेट करने से बिल्कुल सही रहता है मक्खन। ऐसे हम अगर ग्रेट करते हैं, देखिए कितना जल्दी लगा और वेस्ट भी नहीं होता ज़्यादा। ऐसे आप इसको ग्रेट करते हुए इस पर सारे पे लगा लीजिए। और जो ये हमने चुकंदर घिस के रखे थे जिसका रस निचोड़ा था, इसको हम इस पर थोड़ा थोड़ा स्प्रेड कर देंगे। थोड़ा सा ही करेंगे, ज़्यादा नहीं, थोड़ा थोड़ा करेंगे।
अब इस पर जो हमने पत्ता गोभी भुनी थी, वो इस पर हम डाल देंगे ऊपर से। अच्छी फीलिंग लगानी है आपको, ज़्यादा से ज़्यादा लगाइएगा सब्ज़ी, जब इसमें टेस्ट आएगा। आप इसमें जैसे ब्रेड स्प्रेड आता है, वो भी यूज़ कर सकते हैं, मेयोनीज, चीज़, आपका जो भी मन चाहे वो आप इस सैंडविच में सैंडविच में यूज़ कर सकते हैं। ब्रेड स्प्रेड भी अच्छा लगेगा, मेयोनीज भी, कोई चटनी है आपके पास, चटनी का यूज़ कर सकते हैं। जो भी आप लगाना चाहें वो आप इसमें लगा सकते हैं सैंडविच में। ये देखिए, यह हमने मक्खन घिस के इसके ऊपर थोड़ा सा चुकंदर फैला दिया है और जब हमने गाजर को भुना था वो इसके ऊपर हम डाल देंगे। आपको ज़्यादा से ज़्यादा डालनी है। और जो अब ये देखिए हमने इस पर डाल दिया सारी सब्ज़ी और जो हमने पीस तैयार किया था ये स्क्वायर का, जिगजैग का, इसमें हम लगा देंगे। ये देखिए, ये हमारी एक सैंडविच तैयार हो चुकी है। अब इसे हम एक प्लेट में निकाल के लेंगे। देखिए कितनी बढ़िया लग रही है सैंडविच ये, हमारी वेजिटेबल सैंडविच क्रिस क्रॉस वाली। ये देखिए, अब इसी तरह से हम दूसरा पेयर भी तैयार कर लेंगे। ऐसे ही आपको बटर को घिसना है। यहाँ पर बेटी हेल्प कर रही है, उसका भी मन करने लगा कि मम्मी ये वाली सैंडविच मैं भी बनाऊँगी, मुझे बहुत अच्छी लग रही है सैंडविच ये देखने में। तो उसने बनाया है यहाँ पर इसको। और वही चुकंदर डालेंगे हम, जैसे हमने पहले करा था वैसे ही करेंगे। आप इसमें मेयोनीज, ब्रेड स्प्रेड, चीज़ किसी का भी यूज़ कर सकते हैं, जो भी आपके पास उस टाइम घर में सामान है। कोई चटनी है, आप चटनी का यूज़ कर सकते हैं इसमें। ये तो आप ऐसे भी बना के खा सकते हैं, ऐसे भी बहुत टेस्टी लग रही है। जो भी आपके पास सामान उस टाइम घर में हो तो आप उससे बना सकते हैं सैंडविच, बहुत जल्दी बन जाएगी। खाने में बहुत टेस्टी है और हेल्दी है और देखने में बहुत प्यारी लगती है सैंडविच। अब देखिए हम ऊपर से इसमें दोबारा से मक्खन घिस देंगे थोड़ा सा, ऐसे आपको घिस लेना सारा। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा चुकंदर। सारी हेल्दी सब्जियां हैं। सैंडविच आपने कई तरह की बना के खाई होंगी, आप एक बार इस तरह की सैंडविच ज़रूर बना के खाइएगा, सबको बहुत पसंद आएगी, आपको भी बहुत अच्छी लगेगी बनाने में ये। और सबको आप खिलाइए सैंडविच बना के। ये देखिए ये हमारा तैयार हो चुका है। अब इसके ऊपर से हम वो पीस लगा देंगे जो हमने तैयार करके रखा था। थोड़ा सा आप इसको हाथ से सेट कर लीजिए। अब हम इन्हें कट करेंगे। आपको एक चाकू से ऐसे कट कर लेना है। जो आपका चाकू हो उसकी जो शार्प शार्पनेस उसकी सही होनी चाहिए। ये देखिए ऐसे हम इसको बीच में से कट लेंगे। देखिए कितनी प्यारी लग रही है सैंडविच हमारी, कलरफुल सैंडविच हो गई है बिल्कुल। इस पे आप चुकंदर के जैसे हमने इसमें स्क्वायर बनाए हैं, आप इसके पालक के उसमें पालक का रस निकाल के भी उसका ग्रीन स्क्वायर बना सकते हैं।
ग्रीन इसमें जिग जैग बना सकते हैं, इसके स्क्वायर पीसेस बना सकते हैं पालक के जूस के। जैसे हमने चुकंदर के जूस के बनाए हैं, आप इसमें पालक का जूस यूज़ कर सकते हैं उसकी जगह। जो भी आपके पास सब्ज़ी उस टाइम हो घर में, उससे आप बना सकते हैं। इसी तरह से हम दूसरा अपना पीस भी कट कर लेंगे। देखिए कितने प्यारे लग रहे हैं हमारे सैंडविचेस। अब इसी तरह से हम दूसरा पीस भी कट कर लेंगे। देखिए, ये देखिए हमारे सैंडविच तैयार हो चुके हैं। कितने प्यारे लग रहे हैं हमारे क्रिस क्रॉस सैंडविच वेजिटेबल के। तो आप भी बनाइए, हमें बताइए आपको ये रेसिपी कैसी लगी।
आशा है आपको आज की रेसिपी पसंद आई हो। जिस जिसने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि मैं अपने चैनल पे हर रोज़ नई नई रेसिपी और बेसिक रेसिपी शेयर करती हूँ। तो, तो अब हम कल मिलेंगे एक और नई वीडियो के साथ।